क्या मेटिंग करना सही है या गलत? ये हमें डॉक्टर्स अक्सर कहते हैं कि Dogs Ko मेट नहीं कराना चाहिए, अगर मेट नहीं करा रहे तो इसको न्यूटर करा दो। हमारे कुछ एनजीओ एक्सपर्ट्स भी हैं जो डॉग्स रेस्क्यू करते हैं, कहते हैं Dogs को न्यूटर करा देना चाहिए, Dogs को Mating की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम जैसे लोग भी हैं जो डॉग्स को समझते हैं और उनके इमोशंस को भी समझते हैं। मेटिंग एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंदर डॉग्स रिप्रोड्यूस करते हैं और अपनी नेक्स्ट जनरेशन को आगे लेके आते हैं। लेकिन ये कितना एसेंशियल है डॉग्स के लिए, कितना इंपॉर्टेंट है, ये हम ह्यूमंस रियलाइज नहीं कर पाते। डॉग्स हो गए, कैट्स हो गए, कोई भी एनिमल हो गया, उसका डीएनए, उसका एग्जिस्टेंस सिर्फ और सिर्फ अपने जेनेटिक्स को आगे ले जाने के लिए ही बना है। उसी होड़ में हर एनिमल खाता है, अपने आप को फिट रखता है, हंट करता है और अपनी डेली एक्सरसाइज को परफॉर्म करता है ताकि वो मेंटली स्टेबल रहे और आगे जाके मेट कर पाए। मेट करना is very essential for dogs. इन तीन पॉइंट्स में आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहला, मेटिंग से डॉग्स की आधे ज्यादा बीमारियां खत्म हो जाती हैं, जैसे कि प्रोस्टेट कैंसर हो गया या फिर उनके बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस हार्मोन्स बनते हैं वो भी रिलीज होते हैं। मेटिंग सिर्फ और सिर्फ बच्चे पैदा करने का जरिया नहीं है, बल्कि राइट लाइनेज को आगे ले जाने का भी मौका होता है। जो फीमेल डॉग्स होती हैं, मेल डॉग्स को तब मेट करने देते हैं जब वो मेंटली सॉर्टेड होते हैं और फिजिकली स्ट्रांग होते हैं। फीमेल्स कभी भी नेचुरल प्रोसेस में कमजोर डॉग से मेट नहीं करेगी और एक नेचुरल सिलेक्शन प्रोसेस होता है, इसके अंदर जो कमजोर डॉग्स होंगे उन्हें मेटिंग का राइट कभी मिलेगा ही नहीं। इसलिए अगर आप सोच रहे हैं कि हर डॉग मेट कर रहा है या फिर बीमार डॉग मेट करेगा तो बच्चे बीमार पैदा होंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नेचर उनको पहले ही साइड कर देता है। दूसरा एडवांटेज मेटिंग का, आपको अच्छे लाइन के पपीज मिलते हैं। अच्छे लाइन मतलब अगर आपके पास पपीज जो आ रहे हैं उनके अंदर हेल्थ इश्यूज फ्यूचर में नहीं होंगे। अगर आप पपी, अगर आप डॉग्स को नेचुरल वे से प्रोसेस करने देते हैं या मेटिंग रिचुअल करने देते हैं तो आपके पास जो पपीज आएंगे उनके अंदर हेल्थ इश्यूज नहीं होंगे, क्योंकि एक जो फीमेल होगी उसे हमेशा से एक डोमिनेंट मेल चाहिए होगा जिसके अंदर हेल्थ इश्यूज नहीं है। बस आपको मेक श्योर करना है कि माँ बेटा आपस में क्रॉस ना कर रहे हो या भाई बहन आपस में क्रॉस ना कर रहे हो। अब आते हैं तीसरे एडवांटेज पे। मेटिंग की वजह से डॉग्स जो है मेंटली स्ट्रेस फ्री रहते हैं और लंबा जीते हैं। अगर आप अपने डॉग को क्रॉस करवाते हैं, let's say पूरे लाइफ टाइम में एक बार भी अगर आपने क्रॉस कराया तो उसके अंदर स्ट्रेस हार्मोन्स बिल्कुल पैदा नहीं होंगे और वो मेक श्योर करेगा कि उसकी जो लाइफ है और आगे जाए, क्योंकि वो अपने जेनेटिक पूल से आगे एक और जनरेशन के लिए अपना एग्जिस्टेंस दे चुका है। अगर मैं बात कर रहा हूं मेटिंग की, सिर्फ और सिर्फ मेटिंग की, लोग कहते हैं कि मेटिंग कराना मतलब फीमेल को रेप कराना, ऐसा नहीं है। फीमेल को बांध के रेप कराना वो अनएथिकल ब्रीडर्स करते हैं, हम जैसे लोग नहीं। अगर आप अपने डॉग को मेट करा रहे हैं नेचुरल प्रोसेस के थ्रू सेम ब्रीड में, तो आपको तीन चीजें ध्यान रखनी है इसके साथ साथ। सबसे पहले कि वो सेम फैमिली से ना हो, सेम लिटर से ना हो और उनके अंदर कोई भी जेनेटिक इश्यूज ना हो। अगर जेनेटिक इश्यूज हैं पहले ही फीमेल उसे डिस्कार्ड कर देगी।
मेटिंग के दौरान फीमेल के अंदर स्ट्रेस हार्मोन नहीं बल्कि खुशी पैदा होती है। कभी भी आप देखना मेटिंग के बाद फीमेल कितना उछलती है, कितना फुदकती है। उसी तरह मेल भी जो है वो भी बहुत खुश रहता है। मेटिंग के मेटिंग जो होता है उसके लिए कई ट्रेनर्स आते हैं, कहते हैं कि नहीं, Mating is not required, Dogs Ko Mating की कोई रिक्वायर्ड नहीं होती, उनको कोई प्लेजर फील नहीं होता, उनको they are just doing it it as a natural process. Of course we also doing it for the natural process only, बल्कि हम साल में रोज करते हैं, लेकिन वही डॉग्स जो है साल में सिर्फ दो बार कर पाते हैं, मतलब छह महीने में एक बार। लेकिन ब्रीडर्स जो एथिकल होते हैं वो साल में एक बार कराते हैं। सो मेक श्योर करें अगर आपका डॉग मेट करना चाहता है तो आप उसके लिए एक राइट मेट ढूंढिए, लेकिन उसे अनएथिकली ब्रीड मत करिए। Get sense in you. तब तक के लिए मैं अभिनव कृष्ण आपको बाय कहता हूं। बाय।